Reaction of alkene with alkaline kmno4। Okay, so यहाँ पर जो भी हम alkene का रिएक्शन करवाएंगे किसके प्रेजेंस में करवाने वाले हैं, with the alkaline kmno4। मतलब जो भी kmno4 रहेगा वो बेसिक मीडियम में रहेगा, ठीक है। अल्कलाइन का ही मतलब क्या होता है, इन बेसिक मीडियम। ओके, तो यहाँ पर हम लेते हैं alkene that is ethene, C H two double bond C H two. Okay, this is ethene. इसमें हम ऐड करेंगे water that is H two O and nascent oxygen. Okay, reaction करवाएंगे in the presence of alkaline kmno4। Okay, so यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, यहाँ पर क्या है एच टू और यहाँ पर एक ऑक्सीजन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं that is एक हाइड्रोजन यहाँ पर मैं लिख सकती हूँ और एक हाइड्रोजन यहाँ पे, because यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, ठीक है। और यहाँ पर कितने ऑक्सीजन बचे, दो ऑक्सीजन, तो मैं एक ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के साथ लिख दूंगी और दूसरा ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। अभी ये जो हमको मिला है ओ एच ग्रुप, दो ओ एच ग्रुप मिले हैं हमको, तो हम क्या करेंगे, जो भी डबल बॉन्ड वाले कार्बन है, ठीक है, carbon to carbon double bond, ये दो कार्बन ही है, ठीक है, तो हम इनके प्रेजेंस में क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। ओके, तो ये ओ एच ग्रुप को ऐड करेंगे हम ये कार्बन के पास, दूसरे ओ एच ग्रुप को हम ऐड करेंगे दूसरे वाले कार्बन के पास, ठीक है। कहाँ पर ऐड करना है, डबल बॉन्ड के कार्बन को ही देखना है हमको, ठीक है। तो यहाँ पर तो दो ही कार्बन है और डबल बॉन्ड है, तो हम इन दोनों कार्बन को ओ एच को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, that is C H two, double bond का कन्वर्जन सिंगल बॉन्ड में हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर दो ग्रुप ऐड किए हैं ओ एच के, तो इसीलिए डबल बॉन्ड का कन्वर्जन सिंगल बॉन्ड में हो जाएगा। तो प्रोडक्ट फॉर्म होगा यहाँ पर that is C H two single bond C H two, यहाँ पर ऐड हो जाएगा O H group and O H group. Okay, इस कंपाउंड का नेमिंग क्या रहेगा, यहाँ पर है दो कार्बन, ठीक है, तो यहाँ पर हम अल्केन लिखेंगे ethane. Okay, then first carbon, ये सेकेंड कार्बन है, तो दोनों कार्बन पे ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, तो हम पोजीशन मेंशन करेंगे one comma two diol. Okay, next एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम, that is C H three C H double bond C H two. Okay, this is propene, add करेंगे हम water and oxygen, that is nascent oxygen. Reaction करवाएंगे in the presence of alkaline kmno4।
ओके, सो यहाँ पर क्या फॉर्म होगा, यहाँ से हमको मिलेगा H O and O H, ठीक है, जैसे यहाँ पर मिला था। ओके, नेक्स्ट क्या करेंगे, दो जो भी हमको ग्रुप मिला है ओ एच का, ठीक है, डबल बॉन्ड के प्रेजेंस में हम ऐड करवा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डबल बॉन्ड है, ठीक है, ये कार्बन और ये कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो मैं इन दोनों कार्बन पे ही ओ एच का एडिशन करवाऊंगी, ठीक है। तो ये वाला ओ एच ग्रुप आ जाएगा इस वाले कार्बन के पास एंड सेकंड ओ एच ग्रुप यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, C H three single bond C H single bond C H two और ये दोनों कार्बन पे ऐड हो जाएगा ओ एच ग्रुप, ठीक है, और डबल बॉन्ड का कन्वर्जन सिंगल बॉन्ड में हो जाएगा। तो प्रोडक्ट फॉर्म कर लेते हैं हम यहाँ पे, that is C H three C H single bond C H two और यहाँ पे ऐड हो जाएगा O H group. Okay, then naming कर लेते हैं, नंबरिंग दे देते हैं इस कार्बन को, one two three, three carbon है, so alkane will be propane. Okay, first और सेकंड कार्बन पे ओ एच ग्रुप है, सो वन कॉमा टू डायोल।